हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग SSC CGL एग्जाम 2023 के 26 जुलाई की सेकंड शिफ्ट में पूछे गए जीके जीएस व करंट अफेयर्स के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों इस शिफ्ट के अगर क्वेश्चन लेवल की बात करें तो काफ़ी अच्छा था दोस्तों, इजी लेवल हम लोग कह सकते हैं दोस्तों फर्स्ट शिफ्ट की अपेक्षा, क्योंकि फर्स्ट शिफ्ट में दोस्तों मॉडरेट टू टफ क्वेश्चन पूछे गए थे, थोड़ा अलग टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे, डीपली क्वेश्चन पूछे गए थे। और इस शिफ्ट में दोस्तों क्वेश्चन अच्छे खासे और सीधे पूछ लिए गए हैं। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग सेकंड शिफ्ट में पूछे गए प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों एक बात और, हम थोड़ा देर आते हैं लेकिन सारे क्वेश्चंस दुरुस्त लेके आते हैं ताकि इस वीडियो के बाद में कोई भी अन्य वीडियो देखने की आप लोगों को आवश्यकता ना पड़े। क्वेश्चन है दोस्तों फर्स्ट सेकंड शिफ्ट में जो पहला क्वेश्चन पूछा गया, सल्तनत काल में दीवान ए बंदगन किससे संबंधित था? तो इसका राइट आंसर होगा सल्तनत काल में दीवान ए बंदगन दोस्तों गुलामों का एक विभाग था। जो लोग गुलामों का विभाग पे अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। थोड़ा सा यहाँ पे और बात करेंगे दोस्तों, इसके इर्द गिर्द जो भी क्वेश्चन बन सकते थे ध्यान दीजिएगा आप लोग। सल्तनत काल में दीवान ए बंदगन गुलामों का विभाग था, जो कि हमारा आंसर है। फिरोज शाह तुगलक के पास 1,80,000 से अधिक गुलाम थे। अर्ज ए बंदगन अभी आगे पूछा जा सकता है, अर्ज ए बंदगन एक अधिकारी था, तो अर्ज ए बंदगन का संबंध किससे से पूछ लिया जा सकता है, तो ये एक अधिकारी था जो गुलामों की भर्ती और निरीक्षण करता था। आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर 2 की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों जो कि आज के सेकंड शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन था बिहू। हम लोग जानते हैं दोस्तों बिहू, लेकिन थोड़ा सा घुमा के दोस्तों डीपली पूछा जाएगा, पूछा ही जाएगा दोस्तों क्योंकि ऊपर ऊपर के क्वेश्चन आगे की शिफ्टों में पूछे जा चुके हैं। क्वेश्चन था बिहू त्यौहार एक साल में कितनी बार मनाया जाता है? राइट आंसर होगा 3 बार। अब थोड़ा डीपली बात करें दोस्तों तो बिहू असम का यह पारंपरिक त्यौहार है, असम का यह पारंपरिक त्यौहार है जो हिंदू पंचांग के अनुसार वैशाख महीने में मनाया जाता है। ये पूछा जा सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो कब मनाया जाता है? हिंदू पंचांग के अनुसार वैशाख महीने में। एक बिहू त्यौहार, अब देखिए दोस्तों जो 3 बार मनाए जाते हैं, कब कब मनाए जाते हैं? तो एक बिहू त्यौहार दोस्तों जनवरी में मनाया जाता है, दूसरा अप्रैल में मनाया जाता है और तीसरा अक्टूबर में मनाया जाता है। 3 तरह से मनाए जाते हैं। अब उनके अलग अलग नाम है, ये बहुत डीपली हो जाते हैं दोस्तों, इतना डीपली वनडे एग्जाम में क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे क्योंकि क्वेश्चन दोस्तों बिल्कुल हम लोगों को फैक्चुअल पूछा जाएगा, फैक्चुअल उनका आंसर देना, कोई कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछे नहीं जाएंगे। अगला क्वेश्चन है नाबार्ड, ये तो हम लोग रट ही चुके हैं दोस्तों। नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी? 1982 में हुई थी दोस्तों, मिस प्रिंट हो गया, ध्यान दीजिएगा, 1982 में हुई थी नाबार्ड की स्थापना, ये 85 लिख गया है, 1982 में हुई थी नाबार्ड की स्थापना। थोड़ा सा यहाँ पे और बात करेंगे दोस्तों जहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। नाबार्ड दोस्तों यानी कि national bank for agriculture and rural development, जो कि इसका फुल फॉर्म है, ये पूछा जा सकता है।
और इसका हिंदी अर्थ होता है राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। ध्यान दीजिएगा, NABARD national bank for agriculture and rural development, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। अब इसकी स्थापना हुई थी तो डिटेल में बात करें तो 12 जुलाई इसका डेट है, उन्नीस सौ बयासी में मुंबई में हुई थी, ये भी पूछा जा सकता है। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों जो कि आज के सेकंड शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन था, निम्न में से दोस्तों बार बार लगभग सारे प्रैक्टिसेस में सारे क्वेश्चन मूल अधिकार के क्वेश्चन हो गए, वेद से संबंधित, मौलिक कर्तव्य से संबंधित, राज्य के नीति निर्देशक तत्व से संबंधित, नदियों से संबंधित, ये सारे क्वेश्चन दोस्तों हर मॉडल पेपर में हम लोगों ने जिक्र किए हैं, उनके डीपली जाकर बात किए हैं। क्वेश्चन था निम्न में से किस वेद में तंत्र मंत्र जादुई वशीकरण का वर्णन है, तो वो अथर्ववेद है। अब तीन वेद और ध्यान रखिए जो हम लोग बार बार बात करते हैं दोस्तों। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है, तो ऋग्वेद है और गायत्री मंत्र इसी वेद से लिया गया है। उसके बाद एक गद्य एवं पद्य वाला वेद पूछा था, किस दोस्तों वेद में गद्य, किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई है, तो यजुर्वेद है। और भारतीय संगीत का जनक किस वेद को कहा जाता है, तो सामवेद को कहा जाता है। अब ये पूछे जा सकते हैं आगे की शिफ्टों में। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों जो कि आज के सेकंड शिफ्ट में पूछा गया, अस्थायी चुंबक किससे बनाया जाता है, तो इस्पात से बनाया जाता है। बिल्कुल दोस्तों जी के हाईलाइटेड क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों दीपिका पल्लिकल। चलिए दोस्तों थोड़ा सा इसको पहले सामने करते हैं अपने, फिर बात करते हैं। अगला क्वेश्चन जो हमारा पूछा गया दोस्तों, क्वेश्चन था दीपिका पल्लिकल किस खेल से संबंधित हैं, तो ये दोस्तों स्क्वैश खेल, स्क्वैश खिलाड़ी हैं। कैसा दोस्तों, स्क्वैश खिलाड़ी हैं। अब थोड़ा सा दोस्तों डीपली इस पर ध्यान दीजिएगा, जहाँ से क्वेश्चन आगे बन सकते हैं। दीपिका पल्लिकल एक भारतीय महिला स्क्वैश खिलाड़ी हैं। अंडर 19 की कैटेगरी में उन्हें नंबर वन महिला स्क्वैश खिलाड़ी का दर्जा दिया गया था। कब? अंडर 19 की कैटेगरी में उन्हें नंबर वन महिला स्क्वैश खिलाड़ी का दर्जा दिया गया था। अभी वह विश्व रैंकिंग में दसवें स्थान पर हैं, जो उनकी अब तक की सर्वश्रेष्ठ रैंक है। आज दोस्तों पूछा इनकी स्क्वैश खिलाड़ी में तो विश्व की रैंकिंग में दसवें नंबर पर हैं कौन? दीपिका पल्लिकल। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि आज के सेकेंड शिफ्ट में पूछा गया। अगला क्वेश्चन था दोस्तों ICC T twenty world cup 2021, रोज जिक्र करते हैं हम लोग दोस्तों क्योंकि हाईलाइटेड क्वेश्चन है करंट का, खेल जगत से क्वेश्चन था ICC T twenty world cup 2021 की विजेता टीम तो ऑस्ट्रेलिया है, सभी लोगों का सही गया होगा दोस्तों। उसके बाद उप विजेता की बात की जाए यानी रनर अप तो वो न्यूजीलैंड था और इसका आयोजन जो है संयुक्त अरब ओमान में किया गया था। ये पूछा जा सकता है आयोजन कहाँ पे किया गया था, यानी मेजबानी कहाँ पे की गई थी, तो संयुक्त अरब अमीरात और ओमान में। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों जो कि सेकेंड शिफ्ट में पूछा गया, स्वतंत्र भारत की पहली महिला राज्यपाल, भारत में प्रथम, जहाँ हम लोग पढ़ते हैं विविध में भारत में महिला प्रथम पुरुष प्रथम, वह इनका जिक्र आता है दोस्तों, हम लोग बार बार पढ़ते हैं। तो कौन थी? सरोजिनी नायडू और उत्तर प्रदेश की थी। कहाँ की? उत्तर प्रदेश की। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो कि आज के सेकंड शिफ्ट में पूछा गया दोस्तों। क्वेश्चन था भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी कि एन एच की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठासी में। बिल्कुल फैक्चुअल क्वेश्चन था। और अगला क्वेश्चन दोस्तों, और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन जो मुझे प्राप्त हुआ, किस अधिनियम ने केंद्र में द्विसदनीय विधायिका की स्थापना की? तो दोस्तों कौन सा नियम था? उन्नीस सौ उन्नीस का एक्ट था। कब का? उन्नीस सौ उन्नीस का एक्ट था। तो ये थे दोस्तों वो प्रश्न जो मुझे प्राप्त हुए सेकंड शिफ्ट के। हम लोगों ने दोस्तों इसको अच्छी तरह से सॉल्व करने का प्रयास किया। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें वह चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.